अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Magnetic Disk का। लास्ट लेक्चर में हमने मेमोरी और स्टोरेज का डिफरेंस देखा था। उम्मीद है आप लोगों को वो तैयार हो चुका होगा, आपने समझ लिया होगा उसे। नेक्स्ट हमारा topic magnetic disk. Magnetic disk ऐसी डिस्क जो मैग्नेटिक मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए डाटे डाटा इंस्ट्रक्शन या इंफॉर्मेशन को डिस्क की सरफेस के ऊपर स्टोर कर लें। ऐसी डिस्क जो मैग्नेटिक मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए डाटा इंस्ट्रक्शंस या इंफॉर्मेशन को डिस्क की सरफेस पर स्टोर करें, उसे हम नाम देते हैं Magnetic Disk का। मैग्नेटिक डिस्क जो है ये ट्रैक और सेक्टर्स पर मुश्तमिल होती है। आपका जितना भी डाटा स्टोर होता है वो इन ट्रैक और सेक्टर्स पर होता है। ट्रैक आप लोगों को यहाँ पे ये सर्कल नज़र आ रहा होगा, ये सर्कल हमारे पास वाज़ेह है, यहाँ पे ये सर्कल दिया हुआ है, ये सर्कल हमारा ट्रैक कहलाता है। अब ट्रैक जो है, हर जो ट्रैक है इसको डिवाइड किया जाता है सेक्टर्स के अंदर। ये सेक्टर्स बन गए, एक ये सेक्टर है, एक ये सेक्टर है, इसी तरह से ये सेक्टर दिया हुआ है। तो टोटल अगर आप लोग गिनने तो ये टोटल 18 सेक्टर्स हमारे पास इस डिस्क के अंदर हमें नज़र आ रहे हैं। और हर सेक्टर जो होता है उसके अंदर 512 बाइट तक डाटा स्टोर हो सकता है, यानी कि हर सेक्टर के अंदर जो डाटा हम स्टोर करेंगे वो 512 बाइट्स तक का डाटा स्टोर कर सकते हैं। बाइट का मैंने आप लोगों को बताया था कि एक बाइट 8 बिट के बराबर होती है, यानी कि 512 ज़रब 8 करेंगे तो हमारे पास टोटल बिट आ जाएंगी जो एक सेक्टर के अंदर स्टोर की जा सकते हैं। मैग्नेटिक Magnetic Disk की जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली डिस्क है वो है hard disk. Hard disk को हम डिटेल में पढ़ते हैं। दोबारा मैं यही Magnetic Disk का रिपीट कर लूँ। Magnetic Disk magnetic material के ऊपर मुश्तमिल होती हैं और ये मैग्नेटिक मटेरियल इस्तेमाल करके हम डाटे को, इंस्ट्रक्शंस को या इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकते हैं डिस्क की सरफेस के ऊपर। अब जो डिस्क की सरफेस है उसे ट्रैक और सेक्टर्स के अंदर डिवाइड किया जाता है और वही ट्रैक एंड सेक्टर डाटे को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। ट्रैक आपका ये सर्कल होता है, आपका Magnetic Disk के ऊपर मुश्तमिल होता है और हर ट्रैक के डिफरेंट सेक्टर्स होते हैं, मतलब हर ट्रैक को सेक्टर्स के अंदर डिवाइड कर कर दिया जाता है। जैसे हमें इस डायग्राम में नज़र आ रहा है कि टोटल 18 सेक्टर्स हमारे पास मौजूद हैं और हर सेक्टर तकरीबन 512 बाइट डाटा स्टोर करने की सलाहियत रखता है। इसी तरह से Magnetic Disk जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है वो है हमारे पास hard disk. अब अगर हम आए hard disk की तरफ तो hard disk हमारी प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है। यहाँ पे प्राइमरी से मुराद प्राइमरी मेमोरी नहीं है, इसे आप प्राइमरी की बजाय सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस भी लिख सकते हैं। तो hard disk आपका सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है जो कंप्यूटर के अंदर इस्तेमाल होता है प्रोग्राम और डाटा को स्टोर करने के लिए।
अच्छा, यहाँ पे उसने वर्ड लिखा हुआ है प्राइमरी स्टोरेज। प्राइमरी स्टोरेज का मतलब वो प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी जो हमारा स्टोरेज जो हमने रैम के लिए इस्तेमाल किया था वो नहीं है। प्राइमरी का मतलब है इम्पोर्टेंट। यहाँ पे मतलब यहाँ पे आ रहा होगा कि प्राइमरी रिप्रेजेंट कर रहा है कंप्यूटर के अंदर जो इम्पोर्टेंट स्टोरेज डिवाइस है वह है hard disk. अब hard disk जो है इसे हम वैसे तो hard disk secondary storage device है, तो यहाँ पे अगर आप लोग लिखना भी चाहें hard disk is the secondary storage device तो कोई इश्यू नहीं है। ये प्रोग्राम और डाटे को परमानेंट बेसिस पर स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है। हमने लास्ट लेक्चर के अंदर यही पढ़ा था कि स्टोरेज जो है वो डाटा को परमानेंट स्टोर करता है, तो इस तरह से hard disk भी डाटा को परमानेंट स्टोर करने के लिए इस्तेमाल हो रही है। इसे हम hard disk drive और हार्ड ड्राइव का भी नाम देते हैं, मतलब ये उससे भी जानी जाती है, एच डी डी और एच डी के नाम से भी ये जानी जाती है। जित, जितने भी आपके पर्सनल कंप्यूटर्स हैं उनके अंदर एक hard disk तो लाजमी मौजूद होती है और ये एक से ज़्यादा भी हो सकती हैं, यानी कि हंड्रेड hard disk तक भी हो सकती हैं। अगर हम इसकी कैपेसिटी की बात करें तो आम तौर पर जो hard disk जो जो आपके अगर हम जैसे हम बात करें हंड्रेड hard disk की, तो इसकी अगर हम बात करें तो इसकी जो कैपेसिटी होगी वो आठ टेराबाइट या इससे ज़्यादा हो सकती है। टेराबाइट का हम पीछे पढ़ के आए हैं, टेराबाइट भी आपका बेसिक स्टोरेज यूनिट है। उसके बाद ट्रेडिशनल hard disk की बात करें तो जो भी आपकी hard disk इस्तेमाल होती है वो Magnetic Disk की है। इसे फिक्स डिस्क कहा जाता है क्योंकि ये कंप्यूटर के अंदर फिक्स कर दी जाती है। अब ये फिक्स डिस्क अगर हम इसकी डायग्राम देखें तो ये प्लेटर्स के ऊपर मुश्तमिल है। ये आप लोगों को प्लेटर्स इसके नज़र आ रहे होंगे, ये प्लेटर्स हैं इसके। ये एक पहला प्लेटर है, ये दूसरा है, ये तीसरा, ये इसकी प्लेटर्स है। जैसे यहाँ पे उसने वाज़ेह करके दिया कि ये एक प्लेट है, दूसरी प्लेट है, तीसरी प्लेट है। तो hard disk जो है आपकी वो प्लेटर्स के ऊपर मुश्तमिल होती है। अब ये प्लेटर्स जो हैं इसके ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल की तह चढ़ा दी जाती है। दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ, जो आपकी ट्रेडिशनल hard disk है वो Magnetic Disk कहलाती है और इससे हम फिक्स डिस्क का नाम देते हैं। फिक्स डिस्क क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सिस्टम यूनिट के अंदर फिक्स कर दी जाती है। आपके जो सिस्टम यूनिट जिसे हम सीपीयू का भी अक्सर नाम देते हैं आम ज़बान में, तो उससे सिस्टम यूनिट के अंदर इसको hard disk को फिक्स कर दिया जाता है। अब ये जो hard disk है ये मुख्तलिफ डिस्क के ऊपर मुश्तमिल होती है। जैसे ये मैंने आप लोगों को बताया कि ये सेवरल डिस्क यहाँ पे दी हुई है, काफ़ी सारी डिस्क दी हुई है। इन डिस्क को हम नाम देते हैं प्लेटर्स का। अब ये प्लेटर जो है इसके ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल की कोट चढ़ा दी जाती है, तह चढ़ा दी जाती है। अब आप लोगों को नजर आ रहा है कि ये प्लेटर्स एक दूसरे के ऊपर स्टैक अप हैं। स्टैक अप से मुराद ये है जैसे हम बर्तन रखते हैं एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट, तो इस तरह से ये भी एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट प्लेट जो है वो स्टैक अप कर दी जाती है। मतलब एक नीचे होगी फिर उसके ऊपर, फिर इस तरह से आपकी स्टैक बनता जाएगा। और इनको इनक्लोज कर दिया जाता है, मतलब इनको बंद कर दिया जाता है। जैसे हम एक लिफाफा ले लेते हैं, फाइल कवर ले लेते हैं, फाइल कवर के अंदर अपने डॉक्यूमेंट लगा के उस फाइल कवर को सील कर देते हैं, तो ये भी उसी तरह से सारी प्लेट्स आपस में एक दूसरे के ऊपर स्टैक है, मतलब एक दूसरे में एक नीचे पड़ी हुई है, एक ऊपर है, एक उससे ऊपर है। तो इस तरह से स्टैक इनका जो बन गया उसको सील कर दिया जाता है, उसे हम नाम देते हैं सील केस का।
अब हर प्लेट के दो हेड होते हैं जिसे रीड राइट हेड का नाम देते हैं। हर प्लेट के दो हेड होते हैं जिसे रीड राइट हेड का नाम देते हैं और ये हर साइड पे एक होगा, मतलब हर साइड पे एक हेड होगा रीड राइट हेड में। इसी तरह से hard disk का आर्म भी होंगे, मतलब बाजू भी होगा इसका जो रीड राइट हेड तक मूव करेगा। मतलब hard disk के हमने पहले पढ़ा कि hard disk जो है इसके दो हेड होते हैं रीड राइट हेड। इसी तरह से hard disk का एक आर्म भी होता है जो रीड राइट हेड तक मूव करता है, मतलब वहां तक अपना हाथ पहुंचा सकती है ये रीड राइट हेड तक। उसका मकसद क्या होता है अपने हाथ को पहुंचाने का, ताकि जो प्लेटर की प्रॉपर लोकेशन है जहां पे वो डाटा स्टोर करना चाह रही है या जहां से डाटा रिट्रीव करना चाह रही है वहां तक वो आसानी से पहुंच सके। दोबारा मैं ये रिपीट करता हूँ, प्लेटर जो है इसके दो हेड होते हैं, रीड और राइट हेड, और एक आर्म होता है। वो आर्म किसी भी लोकेशन तक रीड राइट हेड को लेके जा सकता है, किसी भी लोकेशन पे, hard disk की किसी भी लोकेशन पे लेके जा सकेगा जहां पे वो डाटा रीड कर रहे हैं या डाटा राइट कर रहे हैं। अब अगर हम प्लेटर्स की बात करें, जो प्लेटर्स हैं आपकी hard disk के अंदर, इनकी जो स्पीड होती है घूमने की वो तकरीबन चौवन सौ से पंद्रह हज़ार रेवोल्यूशंस पर मिनट, मतलब एक चक्कर, मतलब पूरा चक्कर जो काटते हैं एक मिनट के अंदर वो चौवन सौ से पंद्रह हज़ार चक्कर एक ही मिनट में ये काट सकते हैं। एक मिनट में चौवन सौ से पंद्रह हज़ार कंप्लीट जो राउंड करेगी, ये चक्कर काटेगी, ये काट सकती है। तो ये था hard disk के हवाले से बेसिक इसकी इंफॉर्मेशन। अब दोबारा इसको रिपीट कर लेते हैं। हमने पढ़ा मैग्नेटिक क्या होती है डिस्क। Magnetic Disk का मैंने आप लोगों को बताया कि ऐसी डिस्क जो मैग्नेटिक मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए डाटा को स्टोर करें, इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करें या इंफॉर्मेशन को स्टोर करें। आपकी जो Magnetic Disk हैं ये ट्रैक और सेक्टर्स पर मुश्तमिल होती हैं। ट्रैक आपके वो सर्कल होते हैं जो Magnetic Disk के ऊपर मुश्तमिल होते हैं। अब ट्रैक को सेक्टर्स के अंदर डिवाइड किया जाता है। हर सेक्टर जो है 512 बाइट तक डाटा स्टोर कर सकता है। इसकी जो पॉपुलर एग्जांपल जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है वो है hard disk. Hard disk आपकी कंप्यूटर के अंदर डाटा को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है परमानेंट बेसिस पर। इसे हम hard disk drive और हार्ड ड्राइव का भी नाम देते हैं। तकरीबन पर्सनल कंप्यूटर्स जो हैं उनके अंदर एक hard disk लाजमी होती है, एक से ज़्यादा हंड्रेड तक भी हो सकती हैं और इनकी जो कैपेसिटी है वो आठ टेराबाइट से या आठ टेराबाइट से ज़्यादा भी हो सकती है। जो ट्रेडिशनल hard disk है वो Magnetic Disk की टाइप कहलाती है। इसे हम फिक्स डिस्क भी कहते हैं क्योंकि ये सिस्टम यूनिट के अंदर क्लोज होती है, बंद होती है, फिक्स होती है। उसके बाद ये मुख्तलिफ डिस्क के ऊपर मुश्तमिल होगी, सर्कुलर डिस्क के ऊपर मुश्तमिल होगी, जिसे हम प्लेटर का नाम देते हैं। प्लेटर के ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल की कोट चढ़ा दी जाती है। ये प्लेटर जो है आपस में एक दूसरे के ऊपर स्टैकअप कर दिए जाते हैं और स्टैकअप होने के बाद इनको सील कर दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है। हर प्लेट के दो हेड होते हैं, रीड राइट हेड और एक आर्म होता है, और वो आर्म रीड राइट हेड को प्रॉपर लोकेशन तक लेके जाता है ताकि प्लेटर के ऊपर हम रीड कर सकें या राइट कर सकें डाटे को। उसके बाद ये जो प्लेटर्स हैं hard disk के अंदर, ये तकरीबन जो इनका घूमने का है वो चौवन सौ से पंद्रह हज़ार रेवोल्यूशन एक मिनट के अंदर कर सकती हैं ये।
उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस की बात कर लें तो इसकी परफॉर्मेंस को तीन फैक्टर्स के ऊपर मापा जाता है। सबसे पहला है सीक टाइम। सीक टाइम वो टाइम जो read write head correct location तक पहुंचने के लिए लगाएगा, मतलब इसे पोजिशनल परफॉर्मेंस कहेंगे कि आपका जो रीड राइट हेड था वो लोकेशन जो से लोकेशन बताई गई hard disk की फलां लोकेशन से हमें डाटा दे दो, तो उस लोकेशन तक पहुंचने के लिए जो टाइम लगाएगा उसे हम नाम देंगे सीक टाइम का, और इसे मिली सेकंड के अंदर मेजर किया जाता है। उसके बाद है स्पिंडल स्पीड। स्पिंडल स्पीड आपकी वो स्पीड है जिससे डाटा ट्रांसफ़र होगा, जिससे ड्राइव आपका डाटा ट्रांसफ़र करेगी। ये रेवोल्यूशंस पर मिनट के अंदर मापी जाती है और इसे ट्रांसफ़र परफॉर्मेंस स्पीड भी कहा जाता है। उसके बाद है लेटेंसी। लेटेंसी कहलाते हैं आपकी जो आपका स्पिनिंग प्लेटर था जिसे हम आर्म का नाम दे रहे थे, वो आर्म रीड राइट हेड तक जो डिज़ायर डाटा लेके आएगा, रीड राइट हेड तक जो उसे डाटा चाहिए था रीड राइट हेड को, उस डाटे को जो स्पिनिंग प्लेटर लेके आएगा रीड राइट हेड तक, तो उसके लिए वो जितना टाइम लगाएगा उसे हम नाम देंगे लेटेंसी का, और इसे मिली सेकंड के अंदर मेजर किया जाएगा। It is the time required by the spinning platter to bring the desired data to read write head. Spinning platter वो आपकी घूमने वाला था, जैसे जिसके हमने बात की थी कि आर्म होता है जो रीड राइट हेड तक जाता है और उस लोकेशन तक जाता है जहाँ पे डाटा रीड या राइट करना हो, तो आपका वो आर्म रीड राइट हेड तक जो रीड राइट हेड को जो डाटा रिक्वायर था कितना टाइम लगाएगा उसे वो डाटा पहुंचाने के लिए, उसे नाम देंगे लेटेंसी का, और इसे मेजर किया जाएगा मिली सेकेंड्स के अंदर। उसके बाद इसकी टाइप्स आ जाती हैं hard disk की। दो टाइप्स हैं, एक्सटर्नल hard disk और रिमूवेबल। एक्सटर्नल hard disk आपकी एक सेपरेट hard disk होती है जो यूएसबी पोर्ट के साथ या फायर वायर पोर्ट के साथ कनेक्ट कर दी जाती है सिस्टम यूनिट के साथ, और ये ज़्यादातर डाटा को हम अपने एक external data external hard disk हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमारा जो डाटा वाफिर है उससे हम स्टोर कर सकें। इस तरह से रिमूवेबल hard disk भी आपकी hard disk की टाइप है। ये हम अपनी hard disk drive इस hard disk को हम रिमूव भी कर सकते हैं और इंसर्ट भी कर सकते हैं। मतलब जैसे हमने बात बताया था कि आपकी कम अज़ कम एक होती है, एक से ज़्यादा अगर होंगी तो वो फिर आपकी रिमूवेबल hard disk होंगी, उन्हें हम रीड उन्हें हम इंसर्ट या रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद है मिनिएचर hard disk. मिनिएचर कहते हैं स्मॉल hard disk को जो तकरीबन 0.85 इंच या 1 इंच या 1.8 इंच की होती है। ये इंटरनल भी हो सकती है, एक्सटर्नल भी होती हैं। ये ज़्यादातर आपके जो मीडिया प्लेयर आते हैं या डिजिटल कैमरे आते हैं, स्मार्टफोन आते हैं, उनके अंदर ये मिनिएचर hard disk मौजूद होती है। तो ये हमारा मैग्नेटिक डिस्क और hard disk का टॉपिक यहाँ पे एंड होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ रहा है फ्लॉपी डिस्क और डिस्केट, ये इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम करेंगे। और लास्ट में अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे।